बड़ेश्वर महादे मंदिर से सीधा दरेश्य आप देख ता रहे हैं जहां सनातनि चतृमास का समापन कल होना है और आज आप देखें कि पुरी तैयारी होगी हो चुकी है और आज राज़े तरी संधिया होगी और उसके बाद में आप देखें कि सब्सक्राइब करना है कब जाना है और यहां से वेपुर से कल प्रस्तान करेंगे यह मुना तठ पर जहां पहुंचेंगे जहां तैयार या पुरी चल रहे हैं हैं तो अब देख औरहे हैं कि मारा सरी सामने एं पर रेया हैं सबी फक्त मिल रहे हैं सबी संथ बार बार दूर दूर से पधारे हुए अधितियों का जो है सम्मान में भी लगे हुए हैं आज आप देखें कि आज नेंद भी आपने नहीं निकाली और आज पूरा दिन समर्पित किया है आज रात की संध्या भी होनी है और कल माराज का यहा बोले नात्य चाहत हो लेकिन अभी जो नजारा आप देखने है दिरित में यहां सभी संथिनों का यहां आगमन सुरू हो गया है और लगतार संथिनी बढ़ते ही जा रहे हैं अब कल का दरश्य है बड़ा ही मार्मिक होने वाला है गुरु माराज के यहां पर पूरे पांच महीने देखते देखते बिद गए जब वो पदा रहे थे तब भी बरसाद हो रही थी और आज भी बरसाद हुई है पूरी आप देखें कि शेहर की सड़के चरन दल्यों से दुल गई है और अभी भी दुला हुआ नजारा आप देखें कि जैहो आजाओ इदर जैहो तो दे अपने देश जाने वाले हैं यहां देश और विदेश से भी संत आए हैं वो भी अपने अपने देश जहें वो जाने वाले हैं और उसी क्या एक खुशी का परव भी कल है और दुख का परव यह है कि पांच महीने पूरे सभी संतों नहीं यहां बिताए हैं यह शंड तो हम पहद बड़ा इस्तान ही हैं तो इसका ध्यान में रखते हुए सबी को यह पर सारी ववस्थाय करें । टाकि दर्साथ हो चाहर गरमी हो चाह सरदी हो तो लोगों को पुरी सुयधा यहाँ पर मिलें ति कि लोगों को यहां कश्प न हो छोटा मोटे ठेरने की ववस्ता भी यहां पर रहे ऐसी आशा है